नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल फिजिकल एजुकेशन विद अनिल पर मैं आपका होस्ट अनिल चौधरी लेकर हूँ नहीं वीडियो तो दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि एच्टेट की नोटिफिकेशन आच चुकी है 2021 के लिए बुलिटिन आपके सामने बिल्कुल खोल के रखेंगे अभी कि क्या eligibility रहेगी क्या तारीख है टेस्ट की duration कितनी रहेगी negative marking है या नहीं है अगर कोई से पास कर लेता है तो ये जो certificate है ये कितने साल के लिए मानने करेंगा admit card कब आएगा और sample questions आखरी में जुरूर देखेंगे सबसे ज्यादा important है जिससे आपको पता चलेगा कि किस तरीके के question TGT PRT और PGT में आपको देखने को मिलेंगे और क्या syllabus रहेगा ये भी हम देखेंगे तो चलिए नीचे चलते हैं सबसे पहले आप फीस structure है आप आप लोग देख सकते हैं जिस भी category में आप fall करते हैं उससाब से आप फीस भरिएगा इसका तो इसमें कुछ important है नहीं अब आते हैं थोड़ी important जानकारी पे कि 15 नवंबर से आपके जो application वो start हो चुके हैं मतलब कि कल शाम से application start हो चुके हैं और 25 नवंबर तक ये भरे जाए हैं यह आपको दिन दिये जाएंगे दो चलिए नीचे चलते हैं तो यहां पर अब आप देख सकते हैं कि eligibility क्या रहेगी तो पहले हम यहां पर यह देख लेते हैं कि यह तीन चीजों के लिए कराये जाता है जो first से लेके fifth class तक के जो teacher होते हैं जिने हम primary teacher कहते हैं फिर आपक 12 तक की यह कौन होते हैं पोस्ट graduate teacher मत की PGT ठीक है चलिए नीचे चलते हैं अब थोड़ा सा और तो यह यहां पर primary teacher की qualification दे रख्येस मोटा मोटा आपके पास 12 होनी चाहिए और साथ में डिपलोमा होना चाहिए दो साल का आपका और आप final year में भी अगर आप हो तो आप इसक इसको apply कर सकते हो अब आ जाते हैं और नीचे थोड़ा सा तो यह TGT का आगया आपका जैसे TGT में मैं आपको physical education का mainly दिखा देता हूँ क्यों कि सारे viewers हमारे physical education के ही है ज्यादतर उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे WhatsApp paid group से जुड़ना चाहते हैं तो हमारा paid group 20 November से start हो रहा है तो कुछ 4-5 दिन मुश्किल से बचे हैं तो आप जुड़ सकते हैं इसमें topic wise MCQ test की जो series चलती आती है हमारे WhatsApp group पे हमेशा से तो वो इसमें चलेगी mock test एक नई चीज लाएं mock test आपको application पे दिये जाएंगे जो हमारी app है side में आपको show हो रही topic wise MCQs की PDFs होती है वो आपको app पर ही मिल जाएगी इसकी जो fees है वो आपके 1500 रुपे ही है पहले की तरह जो students जुड़ना चाहते हैं चाहिए वो KVS, HTED, Data Place B, UP ये किसी भी physical education exam के तयारी कर रहे हैं वो जुड़ सकते हैं दिये गए नंबर पर WhatsApp करें और जानकारी ले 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 ठीक है तो topic wise MCQ test आपके WhatsApp पर ही होंगे बाकी दोनों चीज़े आपकी app पर होंगी जैसा कि लिखा हुआ है यहाँ पर तो याद रखें validity 3-4 महिने की है हाला कि mock test की validity 5 महिने की रहेगी चलिए आ जाते हैं वीडियो पर दुबारा से जो interested students होंगे वो message कर दीजेगा अब TGT physical education में कौन कौन apply कर सकता है जिन्होंने DPA कर रखी है या BPA कर रखी है या वो final year में हैं अपने दोनों के ठीक है तो आपका apply कर सकते हैं मैं आ जाता हूं थोड़ा से नीचे PGT में आपको पता यह हुगा MPA या MA वाले students इसको कर सकते हैं आप थोड़ा सा important जानकारी की तरफ च schedule क्या है तो schedule आपके सामने है 18 से आपका 18 और 19 दिसंबर को यह paper होगा और देड़ सो मिनट का यह paper होगा और इसमें कितने questions आएंगे तो देड़ सो questions आएंगे इसमें ठीक है याद रखेगा देड़ सो questions आएंगे अभी मैं बताऊंगा कि किस पार्ट से कितने questions आएंगे और यहाँ पर में एक important चीज आप सभी को बता दू कि यहाँ पर negative marking नहीं है ठीक है तो negative marking नहीं है आप सारे के सारे questions attempt करके आना क्योंकि जितने questions चाहे आपके तुक्के से सही हो जाएंगे तो आपके marks लगेंगे क्योंकि negative marking नहीं है तो आप तुक्के भी अच्छे से उसको apply कर करके आना कोई question छोड़ना नहीं है यहाँ ठीक है paper Hindi और English दोनों language में होगा लेकिन जो language वाले questions होंगे जैसे Hindi language के जो आपके perspective questions होंगे वो Hindi में ही होंगे otherwise बाकी जो आपके content है वो सब दोनों language में available होगा और यहाँ पर आप important रिक और चानकारी देख सकी है जो इसकी validity है आपको score improve करना है तो आप दे सकते हैं और एक चीज़ और मैं बता दूँ अगर आप जितने लेवल पर जैसे आप PRT का देना चाते हैं TGT का और PGT का अगर आप तीनों का देना चाते हैं तो आप तीनों के लिए अलग से आपको application भरनी पड़ेगी और अलग से ही तीनों प चलिए आज ये नीचे थोड़ा सा आप यहां पे mode of examination आप देख सकते है mode of examination कौन सा है conventional type है जो हमेशा से चलता आ रहा है हमारा जो pen paper वाला होता है गोले उसमें भरने होते हैं तो वही तरीका है ठीक है admit card आपका online आएगा by post नहीं आएगा यही चीज़ यहां पर लिखी हु एक चीज तो यह बचती है कि आपको कितने subject में मतलब अगर आप TGT का paper देते हैं तो आपको कौन-कौन सा subject उसमें पढ़ने होंगे तो आप एक second दीजे मेरे को मैं आपको आपको खोल के दिखाता हूं कि PDF बहुत बड़ी है तो थोड़ा सा time लग रहा है यहां पे यह रहा है हाँ पे आप देख सकते हैं PRT का शायद बहुत कम student भरेंगे बाकि आप देख लीजिए तो PRT में subject का कुछ भी नहीं है आपके सारे के सारे जो है यह information आपके सामने है कि किस से कितने questions आएंगे तो जैसे CDP मतलब कि Child Development and Pedagogy में 30 question 30 number के language में 15-15 Hindi English के दोनों के रहेंगे 30 number के General Studies में Maths, Reasoning और आपकी GS हरियाना की पूछी जाएगी तो वो 30 number के Maths 30 number की अकेली एक और आएगी और EBS मतलब के Environmental Studies आपके 30 marks की आएगी अब देख लेते हैं TGT का क्योंकि काफी students TGT के लिए excited होंगे तो TGT का जो रहेगा वो आपके सामने है इसमें different है different क्या है कि देखे इसमें subject मतलब की जैसे आप Physical Education से भरेंगे General Studies में आपके 3 चीज़े होंगी Maths, Reasoning और आपके GK हरियाना की रहेगी ठीके और इसमें जो minimum criteria होगा कि कौन eligible होगा मतलब क्यों qualify माना जाएगा तो वो आपको यहाँ पर देख सकते हैं अच्छे से देखे जो normal category में है ना वो schedule cast में है ना कोई differently abled है physically challenged है General के हो गए आपके OBC के हो गए ठीक है तो वो सारे कहां पर जाएंगे उनको 90 number लाने जरूरी है तो याद रखे देड़सों में से अगर 90 से एक number भी कम रहता है तो आप H-Tat में पास नहीं है इसी तरीके से नीचे दे रखा है अलग-अलग category के लिए यह आप देख लिए गया जैसे SC के हैं जो आपके वो हर्याना से जो है SC में वो 82 number पही से qualify कर सकते हैं और जो बहार के हैं फिर चाए वो SC हो चाए वो physically challenged हो उनको 90 number लाने ही पड़ेंगे यही आपका PGT में है आप देख सकते हैं याप PGT का भी मैं दिखा देता हूँ यह आपका PGT सेम है no negative marking आपके सामने लिखा हुआ है अब आजाते हैं आपके sample paper पर photo और आप देख लीजेगा यह थोड़ा सा मैं यह जो PDF है यह telegram channel पर हमारे डाल दूँ आप telegram channel से link आप ले देना और इसको देख लेना बाकि एप पर भी आपको मारी मिल जाएगा चलिए नीचे आ जाते हैं अब यहाँ पर यह हमारे sample questions है कि किस तरीके के questions आएंगे आपके तो PRT में कुछ इस लेवल के questions आएंगे child development and pedagogy में आप देख सकते हैं इसकी PDF पूरी आपको मिल जाएगी जैसे English में question if you reach the school late, your principal dash angry तो चार options है आपको एक बताना होगा इसमें इसी तरीके से आपके सारे होंगे ठीके अब आज जाते हैं TGT में क्योंकि TGT के काफी students होंगे इसमें तो TGT में मैं दिखा देता हूँ आपको English के questions आपके सामने हैं simple questions जैसे आपके सामने की दे रख father तो कुछ नहीं receive की जो spelling है उसके उपर बात चलिए है आपको डालनी है बाकि physical education के कैसे question आते हैं जैसे यहाँ पर question है कि isotonic exercises are related to तो isotonic exercise कि से strength related है सभी लोग जानते हैं इसे हम dynamic strength भी मानते हैं ठीके तो इस तरीके questions आएंगे आपके ज़्यादातर बाकि PGT का भी मैं GDP आपका child development and pedagogy में इस तरीके questions कुछ आएंगे language या आपको सब कुछ हमारे telegram channel पर मिल जाएगी इसकी PDF या आप पर visit कर सकते है description box में लिंक डाल दूँगा ठीक है एक बार physical education का question मैं आपको दिखा देता हूं PGT में कौन सा है from whom do we get immunity brother sister mother father तो option आप जानते होंगे ठीक है इस आप जुड़ सकते हैं तैयारी कर सकते हैं have a nice day bye bye